नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है दोस्तों 6 NOVEMBER 2020 और 6 NOVEMBER 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसका हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को दुनिया के पहले हस्तनिर्मित सुडोकू का निर्माण किया है और जिस कारण इसका नाम Limca book of world record में साल 2022 के संस्करण में शामिल किया जाएगा, इसका स्थान मिला है। ठीक है, तो सही उत्तर है इनका doctor Sadanand Paul, A sorry B option इसका सही हो गया। डॉक्टर सदानंद पॉल बिहार के कटिहार के रहने वाले हैं। वह दुनिया के पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिसने हस्त निर्मित सुडोकू का निर्माण किया है। इन्होंने विश्व के सबसे बड़े हस्त निर्मित सुडोकू जो कि है इक्यासी गुने इक्यासी छियालीस ग्रिड का बनाया है, जिसका नाम उन्होंने अपने नाम पे सदानंद कु सुडोकू रखा है। ठीक है, अब ये बिहार के बहुत ही जाने माने हस्ती हैं, ढेर सारा रिकॉर्ड इनके नाम है। चलिए इनका रिकॉर्ड देख लेते हैं। तो कविता के क्षेत्र में नेशनल अवार्ड विजेता हैं। Limca book of world record में 8 बार इनका नाम दर्ज किया जा चुका है। शिक्षक के में प्रवेश हेतु सर्वाधिक योग्यता धारण करने का India book of world record में इनका नाम है। यूनाइटेड किंगडम के रिकॉर्ड होल्डर पब्लिक में 11 रिकॉर्ड दर्ज है इनके नाम। बिहार बुक ऑफ रिकॉर्ड ने मोस्ट टैलेंटेड एशियन का खिताब दिया है इनको और 13,500 से ऊपर की रचनाएं और संपादन इनके नाम से प्रकाशित किया जा चुका है। अब दोस्तों ये रहने वाले हैं कटिहार के। ठीक है, तो चलिए कटिहार के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों कटिहार जो है पूर्णिया प्रमंडल के अंतर्गत आता है। और दोस्तों पूर्णिया प्रमंडल का अगर लोकेशन देखा जाए तो ये क्षेत्र देख रहे हैं ग्रीन कलर का, ये है पूर्णिया प्रमंडल। ठीक है, पूर्णिया प्रमंडल के अंतर्गत 4 जिला आ रहा है, किशनगंज, अररिया, पूर्णिया और कटिहार। और दोस्तों इसमें ये रहा कटिहार का लोकेशन। कटिहार जिला जो है दोस्तों पूर्णिया और भागलपुर से सटा हुआ है और कटिहार जिला का स्थापना 1973 में हुआ है। ये पूर्णिया प्रमंडल के अंतर्गत आता है, जिसके अंतर्गत पूर्णिया, अररिया, कटिहार और किशनगंज 4 जिला आता है। कटिहार का जनसंख्या हो गया 30,31,029 व्यक्ति। जनसंख्या घनत्व है 1005 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर।
साक्षरता दर है बावन दशमलव पाँच चार प्रतिशत, लिंगानुपात नौ सौ सोलह महिला प्रति एक हज़ार पुरुष। प्रमुख फसल यहाँ का हो गया धान, प्रमुख उद्योग जूट, पटसन, कागज मिल, ठीक है। और गोगाबिल पक्षी विहार जो है ये कटिहार में है, जिसका स्थापना उन्नीस सौ नब्बे में किया गया था। अगला प्रश्न है, राज्य में डॉल्फिन के संरक्षण के लिए गंगा डॉल्फिन आश्रयणी की प्रबंध योजना कब से कब तक लागू की गई है? तो ये 2018 से 28 तक लागू है, ठीक है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। राज्य में गंडक, कोसी, महानंदा और गंगा में वैज्ञानिक तकनीक से वर्ष 2017-18 में गंगा डॉल्फिन की गणना की गई थी, जिसमें उसकी संख्या चौदह सौ चौंसठ पाई गई। 22 अगस्त उन्नीस सौ नब्बे को भागलपुर जिले में सुल्तानगंज से कहलगांव के बीच 60 किलोमीटर की लंबाई तक गंगा की मुख्य धारा को विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया। यह देश की एकमात्र गंगा डॉल्फिन आश्रयणी है। इसके अलावा मुंगेर जिला के गंगा किनारे इको टूरिज्म को बढ़ावा देने हेतु डॉल्फिन केंद्रित इको टूरिज्म और संरक्षण केंद्र सह पार्क भी स्थापित किया गया, ठीक है। और डॉल्फिन का नाम आया है तो डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ खोला जाएगा, ठीक है, ये आप लोग को कमेंट बॉक्स में बताना है क्योंकि बहुत बार मैं बता चुका हूँ। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में हुए दूसरे चरण के मतदान में सबसे अधिक किस जिला में मतदान हुआ है? तो दूसरे चरण में मुजफ्फरपुर में सबसे अधिक मतदान हुआ है। डी ऑप्शन इसका सही हो गया। सर्वाधिक मतदान दूसरे चरण में मुजफ्फरपुर में उनसठ दशमलव अंठानवे प्रतिशत हुआ है और दूसरे चरण में सबसे कम मतदान जो हुआ है ये पटना में हुआ है, जो कि अड़तालीस दशमलव दो तीन प्रतिशत हुआ है। दूसरे चरण में सत्रह जिलों में चौरानवे सीटों पर मतदान हुआ। प्रथम चरण में इकहत्तर सीटों पर मतदान हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न है, बिहार विधानसभा चुनाव के तीसरे चरण में कितने सीटों पर मतदान कराया जाएगा? तो तीसरे चरण में दोस्तों अठहत्तर सीटों पर मतदान कराया जाएगा, ठीक है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। अब यहाँ पे देखिएगा, पहला चरण में हुआ था इकहत्तर सीटों पर मतदान, दूसरा चरण में हुआ था चौरानवे सीटों पर मतदान और तीसरा चरण में होगा अठहत्तर सीटों पर मतदान। अगर तीनों को जोड़ा जाए तो टोटल बिहार विधानसभा का जो सीट है दो सौ तैंतालीस हुआ जाएगा, ठीक है। और बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के तीसरे चरण में 15 जिलों में 78 सीटों पर मतदान होगा। अगला प्रश्न है, बिहार में 2011 के जनगणना के अनुसार साक्षर व्यक्तियों की कुल संख्या कितनी है? ठीक है, तो साक्षर व्यक्तियों की कुल संख्या है पाँच करोड़ पच्चीस लाख चार हजार पाँच सौ तिरपन, ठीक है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और अगर पॉइंट में देखा जाए तो लगभग सवा पाँच करोड़, पाँच दशमलव दो पाँच करोड़। और पुरुष, साक्षर पुरुष की संख्या है तीन करोड़ सोलह लाख आठ हजार तेईस व्यक्ति और साक्षर महिलाओं की संख्या है दो करोड़ आठ लाख छियानवे हजार पाँच सौ तीस व्यक्ति, ठीक है।
अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में जीरो से छः वर्ष की आयु की समूह की संख्या क्या है? तो बिहार में जीरो से छः वर्ष की आयु की बच्चों की संख्या है एक करोड़ इक्यानवे लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ चौंसठ, ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। बिहार की कुल जनसंख्या का अठारह दशमलव तीन आठ प्रतिशत जो है ये जीरो से छः वर्ष के बच्चे हैं। अगला प्रश्न है, वर्ष 2018-19 में राज्य का कुल राजस्व प्राप्ति कितना था? ठीक है, तो ये आर्थिक बजट का है, आर्थिक सर्वेक्षण का प्रश्न आ गया। तो वर्ष 2018-19 में राज्य का कुल राजस्व प्राप्ति था दोस्तों एक करोड़ एक, एक लाख इकतीस हज़ार सात सौ तिरानवे करोड़ रुपया। सी ऑप्शन सही हो गया। और पूंजीगत प्राप्ति था बीस हजार चार सौ चौरानवे करोड़ रुपया, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वार्षिक स्कीम के तहत BIHAR BUDGET 2020-21 में शिक्षा विभाग को कितना रुपया आवंटित किया गया है? ठीक है, तो वार्षिक स्कीम के तहत सभी डिपार्टमेंट को कुछ पैसा दिया जाता है खर्च करने के लिए, ठीक है। तो उसी तरह वार्षिक स्कीम के तहत BIHAR BUDGET 2020-21 में शिक्षा विभाग को दिया गया है इक्कीस हज़ार दो सौ चौंसठ दशमलव चौबीस करोड़ रुपया, ठीक है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। इसके बाद दोस्तों ग्रामीण विकास विभाग को सोलह हज़ार चौदह दशमलव अट्ठासी करोड़ रुपया आवंटित किया गया है और समाज कल्याण विभाग को सात हज़ार नौ सौ संतानवे दशमलव तिरसठ करोड़ रुपया आवंटित किया गया है। तो दोस्तों ये था इसका करंट अफेयर्स। चलते हैं रिवीजन की तरफ। तो रिवीजन का पहला प्रश्न था, घरेलू पर्यटन के लिहाज से बिहार का देश में तेरहवां स्थान है। तो विदेशी पर्यटन के अनुसार बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो आठवां, डी ऑप्शन इसका सही हो गया। दूसरा प्रश्न था, पहली बार कला उत्सव 2020 ऑनलाइन आयोजित किया जाएगा, तो पहली बार इसमें कौन से प्रतियोगिता का आयोजन किया गया जाएगा? तो खिलौना प्रतियोगिता को ऐड किया गया, इसमें शामिल किया गया पहली बार। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। तो सही उत्तर हो गया डी और बी, ठीक है। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में किस देश के दूतावास के सचिव Luis de Andrade Filho Bihar विधानसभा चुनाव 2020 को समझने और देखने के लिए बिहार के दौरे पर आए हैं? और आज का दूसरा प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को सत्येंद्र कुमार दुबे मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो खबरी एप्लीकेशन पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे आपको प्रतिदिन इस वीडियो का ऑडियो मिल जाएगा जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। खबरी एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।